मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Size matters, so keep your dreams big and your worries small. इस पॉजिटिव थॉट के साथ मैं Shreyas Badiye आप सबका ancient history of India series में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। हम एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया से आज 45th lecture पे डिस्कशन करने वाले हैं। जैसे कि हमने 44th lecture में gupta period की शुरुआत कर दी थी, अब ये पार्ट सेकंड है gupta period का, जिसमें हम एडमिनिस्ट्रेशन, Society और इकोनॉमी पढ़ेंगे gupta period की। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे Shreyas Badiye ये मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है। आइए अब हम सबसे मेन टॉपिक्स जो है उसमें एडमिनिस्ट्रेशन, Society और इकोनॉमी, इनमें से फर्स्ट टॉपिक को स्टडी करेंगे जो कि होगा एडमिनिस्ट्रेशन। अब हमें gupta period का एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ना है, तो सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ते वक्त मैं आपको कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बता देता हूँ। एडमिनिस्ट्रेशन में जब हम एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पढ़ते हैं तो हमें ये पता होता है कि गुप्ता टाइम पे जो किंग हुआ करते थे, जो राजा हुआ करता था, उनको असिस्ट करने के लिए चीफ मिनिस्टर और एक सेनापति हुआ करते थे। चीफ मिनिस्टर जिनका मुख्यमंत्री और सेनापति, ये दो लोग वहाँ रहा करते थे। अब सेनापति जो है वो पूरा आर्मी संभालते थे और बाकी जितने एडमिनिस्ट्रेटिव बाकी भी जो चीज़ें ऑफिशियल वो सब चीफ मिनिस्टर देखते थे। सो इस चीज़ के चलते gupta administration में दो चीफ मिनिस्टर, एक चीफ मिनिस्टर और एक सेनापति, ऐसे दो एक ऑफिशियल लोग, ऑफिसर्स होते थे जो किंग को यहाँ पे असिस्ट करते थे। अलग अलग नाम होते थे एम्पायर के। एम्पायर जो होता है उसको अलग अलग नाम से अलग अलग जगह पे बुलाया जाता था। कहीं पे उन्हें राज्य कहा जाता था तो कहीं राष्ट्र कहा जाता था। सो कहीं देश भी कहा जाता था या कहीं मंडल कहा जाता था, तो कहीं पृथ्वी कहा जाता था, तो कहीं Avani कहा जाता था। सो ये अलग अलग नाम है जो gupta empire को दिए गए थे उस टाइम पे। एम्पायर ये नाम तो नहीं था उस टाइम पे, इंग्लिश नहीं थी तो इंडिया में, तो इस तरह से ये सब नाम यहाँ पे हमें देखने मिलते हैं अलग अलग। अब जो ये एम्पायर था Gupta empire, it was divided into provinces. जैसे आज एक राज्य है, फॉर एग्जांपल ये गुप्ता प्रोविंस, ये gupta empire है पूरा, ये कुछ सर्टेन स्टेट्स में डिवाइड किया गया है, इनको कहा जाता है भुक्ति, भोग या फिर प्रदेश। इन तीनों में से इनको नाम दिया जाता है, तो अलग अलग नाम से ये जाने जाते हैं। तो empire was divided into provinces. उसके बाद ये जो प्रोविंसेस थे ये आगे और फर्दर डिवाइड किए गए इनटू विषयाज। विषय यानी हम कह सकते हैं डिस्ट्रिक्ट, जैसे आज होता है। अब हम यहाँ से एक प्रोविंस को अगर निकाल लेते हैं, फॉर एग्जांपल ये पूरा राज्य है, ये जितने हमको दिख रहे हैं ये प्रोविंसेस है, इनमें से हम एक प्रोविंस को निकालते हैं और ये प्रोविंस को जब हम देखते हैं तो इन्हें अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड किया गया था और डिस्ट्रिक्ट्स को कहा जाता है विषय।
सो जिला, अलग अलग जिले थे जो डिस्ट्रिक्ट होते हैं वो थे, और ये जिसके अंडर आते थे ये डिस्ट्रिक्ट, वो इंसान का नाम था विषयपति। प्रोविंसेस जिनके अंडर आते थे उनका नाम आगे हम पढ़ने वाले हैं, फिर भी आपको बता दूं इनका नाम उपारिका रहता था। सो विषय के जो हेड होते थे वो विषयपतिज होते थे, डिस्ट्रिक्ट के हेड, जैसे आज कलेक्टर होते हैं डिस्ट्रिक्ट के हेड, तो उस तरह से अलग अलग चीज़ें यहाँ पे बनाई गई थी। अब ये जो डिस्ट्रिक्ट थे, ये जो विषय थे, इसमें से मैं एक विषय को निकालता हूँ बाहर। ये सब है डिस्ट्रिक्ट, ये है प्रोविंसेस, ये पूरा एक प्रोविंस है और इसमें छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट्स है। Okay, so overall this is province, ये ओवरऑल, और इसमें एक एक डिस्ट्रिक्ट है। डिस्ट्रिक्ट को एक अब जब मैं बाहर निकालता हूँ तो डिस्ट्रिक्ट अलग अलग नगर में डिवाइड किए गए थे, अलग अलग नगर हुआ करते थे डिस्ट्रिक्ट में, नगर, ओके नगर, यहाँ पे आप देख सकते हैं नगर, या फिर उनको नगराज या नगर कहा जाता था, नगरे, नगराज या नगरे ये कहा जाता था। और ये जो है नगर या नगरे, ये अलग अलग विलेजेस में डिवाइड किए जाते थे, नगर में अलग अलग विलेजेस आते थे। ओके, सो विषय, नगर और नगर डिवाइड हो जाता था विलेज में। उसके बाद जब ग्रुप बनता था कुछ विलेजेस का, जिसको हम आज के डेट में जैसे हम तहसील कहते हैं, उस तरह से जब यहाँ देखा जाता है तो ये जो ग्राम है, गांव यानी विलेज यानी ग्राम कहा जाता था। सो ग्रुप ऑफ विलेजेस जो है उसको पेठक कहा जाता था या फिर संतक कहा जाता था। ये दो वर्ड्स यूज किए जाते थे for group of villages. For example काफ़ी सारे विलेजेस है, उनका एक ग्रुप बन गया तो उसको हम तहसील कहते हैं। सो तहसील प्लेस जैसी होती है वैसे पेठक या फिर उसको हम कह सकते हैं संतक। छोटे छोटे जो विलेजेस है उसको अग्रहर या पट्टा कहा जाता था। तो विलेजेस के छोटे छोटे जो भी यूनिट्स रहेंगे ना, विलेज में जो छोटे छोटे एक पट्टा दूसरा पट्टा, यानी एक विलेज है इसमें अलग अलग पट्टे बनाया करते थे कि ये जैसे आज एरिया होते हैं अलग अलग, उस तरह से। तो अग्रहर या फिर पट्टा उसको कहा जाता था मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन में। तो ये बनता है पूरा यूनिट। तो यूनिट में आपको अभी पता चल चुका है किस तरह से है। तो एक बार देखिए, मैं साइड में बना के दिखाता हूँ आपको एक स्ट्रक्चर। अब स्ट्रक्चर में अगर हम देखते हैं तो देखिए काफ़ी अच्छे से तो नहीं बना पाऊंगा एक्चुअली माउस से मैं, फिर भी मैं यहाँ पे देखिए कोशिश करता हूँ। सबसे पहले होता है प्रोविंस। ओके, प्रोविंस के भी ऊपर होगा राज्य, राज्य में अलग अलग होंगे प्रोविंसेस। राज्य सबसे ऊपर, उसमें आ गए फिर प्रोविंसेस। प्रोविंसेस के बाद ये जो प्रोविंसेस है ये अलग अलग किस में, तो प्रोविंसेस तो एक से ज़्यादा रहेंगे, इसलिए मैं यहाँ पे दो प्रोविंसेस दिखाने की कोशिश करता हूँ। राज्य बढ़ गए प्रोविंस में, एक प्रोविंस जो है वो हर प्रोविंस बढ़ गया था विषय में, विषय जिसको हम डिस्ट्रिक्ट कह सकते हैं। विषय बढ़ गए हैं अलग अलग नगर में, अलग अलग नगर में। नगर बढ़ गए हैं अलग अलग गाँव में या फिर ग्राम में, ग्राम में। तो इस तरह से ये पूरा सिस्टम चलता है। राज्य, उसके बाद भुक्ति भोग या प्रदेश, प्रदेश, उसके बाद विषय, उसके बाद नगर और उसके बाद ग्राम। तो एक राज्य में बहुत सारे प्रोविंसेस होंगे, एक प्रोविंस में बहुत सारे विलेजेस होंगे, एक विलेज बहुत सारे विषय होंगे, एक विषय में बहुत सारे नगर होंगे और एक नगर में काफ़ी सारे ग्राम होंगे। अगर इस तरह से हम गाँव का कुछ ग्रुप भी बनाते हैं अलग अलग, तो वो ग्रुप को यहाँ पे पेठक या फिर संतक कहा जाता था। सो इस तरह से ये पूरा आपको एक सिस्टम याद रखना है, एक स्ट्रक्चर याद रखना है। इसे कहा जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट, जो कि था gupta period का।
अब हम कुछ इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स के नाम देख लेते हैं जो ऑफिशियल्स यहाँ रहा करते थे। तो यहाँ पे ऑफिशियल में सबसे पहले ऑफिसर्स जो थे उसमें फॉरेन अफेयर्स के लिए जो मिनिस्टर हुआ करते थे, यानी यहाँ पे इंटरनेशनल रिलेशन वाले, बाकी जो कंट्रीज थी उनके साथ ट्रेडिंग चलती थी और वो ट्रेडिंग के लिए जितने भी यहाँ पे जो जितने भी चीज़ें यहाँ पे हैंडल करना है वो सब के लिए एक मिनिस्टर होते थे जिनको संधि विग्रह कहा जाता था। ओके, संधि विग्रह फॉर फॉरेन अफेयर्स। उसके बाद उपारिका, उपारिका एक प्रोविंशियल गवर्नर हुआ करते थे। जो प्रोविंसेस है उसका जो हेड होगा उनको उपारिका कहा जाता है। प्रोविंसेस यानी आपको पता है क्या कहा जाता था प्रोविंसेस को, प्रदेश, प्रदेश के जो हेड रहेंगे वो उपारिका। उसके अलावा मैं आपको ये भी बता, जो गांव है उसके जो हेड थे वो ग्रामिका कहा जाते थे और नगर थे उसके नगरपति कहे जाते थे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है नगरपति या फिर ग्रामिका, फिर भी याद रख लीजिएगा। ओके, लिख के रख दीजिएगा, ग्राम की ग्रामिका और नगर के नगरिका। किंग जो थे ये काफ़ी एक अच्छे से कांटेक्ट बनाए रखते थे प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। तो प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रोविंसेस के जो हेड है उपारिकाज, उनके साथ काफ़ी अच्छा अगर आपको कांटेक्ट बनाना है, प्रोविंसेस को अच्छे से संभालना है, क्योंकि जो आपका राज्य ये अलग अलग प्रोविंसेस में बटा, अलग अलग प्रांतों में बटा है, तो इसको संभालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो किसके थ्रू, तो उन्होंने अपने पास ऑफिशियल रखे थे, खुद किंग तो हर एक के पास नहीं जा सकते थे, कुछ ऑफिशियल रखे थे जिनको कुमार अमत्याज कहा जाता है या आयुक्ताज कहा जाता है। आज आयुक्त यानी कमिश्नर होते हैं और कुमार अमत्याज होते हैं, यानी इनके सेक्रेटरी हम कह सकते हैं। तो किंग के पास सेक्रेटरी और कमिश्नर हुआ करते थे जो इनसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करते थे उपारिका के साथ, और यहाँ पे किस तरह से प्रोविंसेस को चलाना है, किस तरह से वो चल रहा है, ये सब की जानकारी किंग अपने पास रखते थे। उसके अलावा जो विलेजेस थे वो ग्रामिका संभालते थे, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। और जो सिटी का एडमिनिस्ट्रेशन संभालते थे उनको एक तो नगरपति कहा जाता है या फिर नगर श्रेष्ठी कहा जाता है। नगर श्रेष्ठी हो गए या फिर नगरिका, नगरपति, ये लोग संभालते थे शहर का या सिटी का एडमिनिस्ट्रेशन, नगर का एडमिनिस्ट्रेशन। इस तरह से ये बनते हैं important officials of Gupta administration. So this is about the administration part of Gupta administration, तो gupta empire. So इसमें आपका एडमिनिस्ट्रेशन में इतनी ही चीज़ें याद रखने की जरूरत है। Now we'll move towards the next part, that is society. Okay, so हम अभी Society को स्टडी करने वाले हैं। गुप्ता Society किस तरह से रहा करती थी ये देखेंगे। गुप्ता Society में सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो शूद्रस थे उनकी पोजीशन थोड़ी सी इम्प्रूव होते हुए दिखी एक तरफ, बट दूसरी तरफ एक और चीज़ बढ़ी थी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वर्ण सिस्टम जो चलता था उसमें ऐसा कहा जाता था कि सबसे ऊपर ब्राह्मण, उनके बाद आते हैं क्षत्रिय, उनके बाद आते हैं वैश्य और उनके बाद आते हैं शूद्र। यानी सबसे लोएस्ट जो वर्ण माना जाता था वो शूद्र माना जाता था। तो ये शूद्र की जो पोजीशन थी ये थोड़ी सी इम्प्रूव हुई। किस तरह से, तो उन जो शूद्र थे उन्हें अलाउ किया गया कि वो एपिक्स जिसको हम महाकाव्य कहते हैं, जैसे कि रामायण, महाभारत, ये सब जो चीज़ें हो गई, उन्हें वो सुन सकते हैं। पहले सुनना भी अलाउ नहीं था, अब यहाँ पे उनको ये अलाउ किया गया कि वो ऐसे एपिक को सुन सकते हैं। और एक नए उस वक्त भगवान आए थे जिनका नाम था कृष्ण। ओके, सो कृष्ण या फिर कृष्ण की जो भी मूर्तियां बनाई गई थी उनकी वो पूजा भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ें Society में हमें सबसे पहले देखने मिलती है, एक थोड़ी सी इंप्रूवमेंट दिखती है शूद्र के जो पोजीशन थी उसमें। ऑन अदर हैंड, बट दूसरे जगह हमें ये भी दिखता है कि अनटचेबिलिटी जो थी वो और इंटेंसिफाई हो गई, और ज़्यादा बढ़ गई। अनटचेबिलिटी जिसको अस्पृश्यता कहा जाता है वो बढ़ने लगी। इस दौरान बढ़ी इसीलिए थी सबसे ज़्यादा क्योंकि कट्टयन जो थे वो एक स्मृति लिखते थे, उन्होंने एक स्मृति राइटर थे कट्टयन। तो कट्टयन ने जो स्मृति लिखी थी उसमें उन्होंने डायरेक्टली अस्पृश्य ये वर्ड यूज़ किया था, और अस्पृश्य का मीनिंग होता है अनटचेबल। उन्होंने ये कहा था कौन से सेक्शंस अनटचेबल होते हैं, है ना, उनको किस तरह से ट्रीटमेंट हो सकती है, ये सब चीज़ें यहाँ पे लिखा जब जाता है तो अस्पृश्य जो है ये इसमें लिखा गया। तो gupta age में ही ये बुक लिखी गई थी कट्टयन द्वारा, तो ये थोड़ा सा अस्पृश्यता जो है ये यहाँ पे बढ़ गई थी, अनटचेबिलिटी यहाँ बढ़ गई थी। उसके अलावा अगर हम पोजीशन ऑफ वुमेन की बात करें तो ये थोड़ी सी खराब हो गई थी, है ना। तो यहाँ पे डिटोरिएशन हमें देखने मिला था, वुमेन की जो पोजीशन थी वो बहुत अच्छी नहीं दिख रही थी। इवन जो वुमेन थे उनको they were denied the right to property, उनको राइट टू प्रॉपर्टी भी नहीं मिली थी, यानी जो भी प्रॉपर्टी है आपके एंसेस्टर्स की, यानी आपके पिता की या आपके हस्बैंड की, वो भी आपको नहीं मिलेगी। उसमें भी आपको क्या मिलेगा, सिर्फ स्त्रीधन मिलेगा। स्त्रीधन में भी क्या आता है, जब शादी के वक्त जो चीज़ें आपको मिलती है, फॉर एग्जांपल आपको मिले कुछ गहने, आपको मिली कुछ साड़ियाँ, कुछ गारमेंट्स, या फिर आप जो भी कहेंगे, तो ये चीज़ें आपको स्त्रीधन में मिल जाएगी। बाकी चीज़ें आपको कोई राइट नहीं दिया गया था प्रॉपर्टी को लेके। पॉलीगैमी इवन कॉमन थी। पॉलीगैमी का मतलब होता है कि एक मैन है वो काफ़ी सारी वुमेन से शादी कर सकता है। ओके, सो उसको पॉलीगैमी कहा जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेल डोमिनेंट Society यहाँ पे दिख रही थी, क्योंकि एक मेल जो है वो काफ़ी सारे वुमेन के साथ शादियाँ कर सकता था, जिसको पॉलीगैमी कहते थे। तो पॉलीगैमी तो बहुत ज़्यादा कॉमन थी। उसके अलावा जो प्री प्यूबर्टी मैरिजेस है, यानी अर्ली एज के जो मैरिजेस है, हम जनरली एज पकड़ सकते हैं 12 to 13 years वाली एज जिसमें प्यूबर्टी होती है, तो उसके पहले की जो एज है उसमें भी शादियाँ कराई जाती थी, है ना। सो ये एज ऑफ प्यूबर्टी के पहले भी शादियाँ यहाँ पे हमें देखने मिली है, तो प्री प्यूबर्टी कह सकते हैं या फिर अर्ली एज में बाल विवाह कराए गए जाते थे यहाँ पे, ये भी हमें पता चलता है। पहला जो एग्जाम्पल है, सबसे बुरी बात ये हुई कि सती का जो पहला एग्जाम्पल है वो अपीयर हुआ था यहाँ पे मौर्यन एज में ही, ईरान नाम की जगह है मध्य प्रदेश में, वहाँ पे सती यहाँ पे होते हुए दिखता है। आपको पता है सती क्या होता है। सती में जब कोई वुमेन है उसका जब हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वो भी सती चली जाती है, वो भी खुद को एक तरह से हम कह सकते हैं कि दहन कर लेती है, आत्मदहन, उनको दहन किया जाता है, उनको भी जलाया जाता है। तो ये सब चीज़ें होती है। तो ये यहाँ पे दिखा, तो वुमेन की पोजीशन तो बहुत अच्छी यहाँ किसी भी तरह से नहीं दिख रही है। उसके अलावा जो रिलीजन अगर हम देखते हैं Society में, तो रिलीजन वैष्णविज्म को बहुत ज़्यादा फॉलो किया जाता था gupta age में। वैष्णविज्म यानी मैं आपको बता चुका हूँ, जो विष्णु को मानते हैं, अब कृष्ण को भी मानेंगे जो विष्णु को मानेंगे, विष्णु के जितने अवतार हैं उनको मानने वाले, राम हो गए, विष्णु हो गए, कृष्ण हो गए। तो वैष्णविज्म यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए दिखा। वैष्णवाइट लोग हुआ करते थे ज़्यादातर गुप्ता के रूलर्स भी। सो वैष्णविज्म बढ़ा, उनके साथ साथ आइडल वर्शिप सबसे कॉमन फीचर बन गया हिंदुइज्म का। इनके वक्त बहुत सारी मूर्तियां बनाई गई और मूर्ति की पूजा करना यहाँ से शुरुआत, यानी शुरुआत तो काफ़ी पहले हुई थी, बट ये बहुत कॉमन हो चुका था अब यहाँ पे। हिंदुइज्म है, ओके, सो हिंदुइज्म है तो उसमें मूर्ति पूजा ज़रूरी है, ये चीज़ यहाँ पे कॉमन बन चुकी थी, तो मूर्ति पूजा यहाँ से शुरू होती है, यानी बहुत बड़े पैमाने में शुरू होती है। उसके अलावा यहाँ पे वज्रयान बुद्धिज़्म जो है, वज्रयान क्या होता है मैं ऑलरेडी आपको बुद्धिज़्म में बताते वक्त एक्सप्लेन करते वक्त बता चुका हूँ। सेक्ट्स ऑफ बुद्धिज़्म में हिनायान बताया, महायान बताया और वज्रयान बताया। वज्रयान बुद्धिज़्म जो है वो इसी वक्त इवॉल्व हुआ था, इसी वक्त फ्रेम में आया था, तो पिक्चर में आया था। तो यहाँ पे आता है वज्रयान नाम का एक नया बुद्धिज़्म। ओके, सो आप जो Society में जितनी मैंने चीज़ें बताई इतनी आपके लिए काफ़ी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। अब हम आगे बढ़ते हैं इनकी इकोनॉमी में। अब जब हम इकोनॉमी देखते हैं gupta period की, तो इकोनॉमी में सबसे पहले हमें ये पता चलता है कि देखिए इकोनॉमी तो काफ़ी अच्छी थी, इनके वक्त गोल्ड कॉइन भी काफ़ी बड़े पैमाने में बनाए गए थे। ऐसा माना जाता है कि ये गोल्डन एज था, तो ये गोल्डन एज था या नहीं, ये टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। सो यहाँ पे हमारा वो टॉपिक है। तो आज जो हम टॉपिक कवर कर रहे हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन, Society और इकोनॉमी कर रहे हैं। ये टॉपिक एक मेन होगा, इसके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछने के चांसेस होते हैं। कल्चर और टाइप ऑफ गोल्ड कॉइन्स भी हम पढ़ेंगे। तो आज हम ये तीन टॉपिक कवर कर रहे हैं जिसमें हम एडमिनिस्ट्रेशन और Society पढ़ चुके हैं, अब हम इकोनॉमी पढ़ रहे हैं। सो इकोनॉमी और उनकी अर्थव्यवस्था किस तरह से थी ये देखते हैं। इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो इकोनॉमी में जो gupta period की इकोनॉमी थी उसमें ऐसा कहा जाता है कि 18 सोर्सेस या 18 टाइप ऑफ टैक्सेस थे। हालांकि हमारे पास बहुत ज़्यादा इसके एविडेंसेस नहीं है, बट ऐसा काफ़ी सारे सोर्सेस में लिखा गया है। सो ये चीज़ बहुत ज़्यादा याद रखने जैसी नहीं है आप। और जो टैक्सेस कलेक्ट किए जाते थे gupta administration में, वो टैक्सेस का सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो पब्लिक वेलफेयर पे ही स्पेंड किया जाता था, यानी लोगों पे ही स्पेंड किया जाता था, लोगों के हित के लिए, लोगों के कल्याण के लिए ही इसे खर्च किया जाता था। ये भी हमें दिखाई देता है। लैंड रेवेन्यू जो था वो मेन सोर्स था जो कि 1/6 प्रोड्यूस से फिक्स किया गया था। फॉर एग्जाम्पल आपने 6 यूनिट अगर कुछ प्रोड्यूस किया है, 6 यूनिट अगर मैंने गेहूं प्रोड्यूस किए है तो उसमें 1/6 आप कर लीजिएगा, यानी इंटू 6, यानी 1 यूनिट। 1 यूनिट आपको किसको देना पड़ेगा, तो एज ए टैक्स आपको पे करना पड़ेगा जो आपका किंगडम है उसको। तो ये इस तरह से एक टैक्स यहाँ पे लैंड रेवेन्यू लिया जाता था। एक तो इससे ये वैसे का वैसा भी ले सकते हैं या इससे रिलेटेड आप कुछ पैसे भी ले सकते हैं। सो ये ऐसे चीज़ें यहाँ पे ली जाती थी। गुप्ता जो है वो उन्होंने इशू किए largest number of gold coin in ancient India, याद रखिएगा। ओके, तो ये बहुत ही ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि कौन थे जिन्होंने सबसे ज़्यादा गोल्ड कॉइन इशू किए थे, तो वो है गुप्ताज। गुप्ताज ने किए थे, बट उतने प्योर नहीं थे जितने कुषाण के गोल्ड कॉइन हुआ करते थे। गुप्ताज के हालांकि जो गोल्ड कॉइन थे वो काफ़ी बड़े नंबर्स में थे। यहाँ पे मैंने जैसे <clears throat> दो पिक्चर्स रखे थे गोल्ड कॉइन के, सो इनके भी बहुत बड़े पैमाने में किए गए, बट जितने कुषाण जो थे उनके जिस तरह से प्योर थे उतने प्योर गुप्ताज के नहीं थे, उसमें थोड़ा मिलावट हुआ करती थी। उसके अलावा टाइप ऑफ टैक्सेस जो है, जो आपको थोड़े से याद रखने की ज़रूरत है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सभी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं, आपने ये तीन टाइप भी याद रखे तो भी काफ़ी। एक होता है भाग। भाग यानी जो भी राजा बनेगा उसका शेयर अपने आप होता है, जो कि 1/6 होता है। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। जो कल्टीवेटर है उससे 1/6 यहाँ पे जो है उसने प्रोड्यूस किया उसका उससे लिया जाता है। तो ये किस तरह से लिया जाता है मैं ये ऑलरेडी आपको यहाँ पे बता चुका हूँ। उसके बाद आता है भोग। भोग एक इस तरह का टैक्स है जो पीरियोडिक सप्लाई आपको जैसे पीरियड टू पीरियड कुछ आपको दिए, फॉर एग्जांपल 3 महीने बाद आप फ्रूट्स भेजेंगे, आप कुछ फायरवुड भेजेंगे, तो उस वक्त तो गैस सिलेंडर्स नहीं हुआ करते, तो फायरवुड पे ही सब चीज़ें खाना वाना पकाया जाता था। तो फ्रूट्स जो भी कल्टीवेटर्स है या जो भी विलेजर्स है वो यहाँ पे ला के देते थे किंग को, एक भोग करके फायरवुड ला के देते थे खाना खाने में, या फिर फ्लावर्स ला के देते थे, एटसेट्रा एटसेट्रा। ऐसी चीज़ें विलेजर्स जो है वो राजा को दिया करते थे भोग। सो भाग हो गया, भोग हो गया। थर्ड है बलि। बलि जो है ये क्या हुआ करता था, तो वॉलेंट्री ऑफरिंग हुआ करती थी। अगर लोग चाह रहे हैं वॉलेंटरी खुद से अगर चाह रहे हैं कि राजा को हम कुछ देना चाहते हैं, सो ये वो दे सकते थे। ओरिजिनली ऐसा था, बट धीरे धीरे क्या हो गया, तो धीरे धीरे ये कंपलसरी कर दिया गया। गुप्ता के जो रूलर्स थे उन्होंने कंपलसरी कर दिया गया कि आपको हमें कुछ ना कुछ देना ही पड़ेगा। सो ये चीज़ें भी यहाँ पता चलती है, इसको बलि कहा जाता है। तो इस तरह से टाइप ऑफ टैक्सेस हमें देखने मिलते हैं जो कि इकोनॉमी का पार्ट बनता है। सो आज हमने तीन चीज़ें यहाँ पे स्टडी की है, एक है एडमिनिस्ट्रेशन, एक है Society और एक है इकोनॉमी। इतनी चीज़ें आपके लिए सफिशियंट होगी gupta period में। अगले लेक्चर में हम मिलेंगे culture and type of gold coins में। अब तक हमारे इतने जो टॉपिक्स है ये कवर हो चुके हैं फ्रॉम गुप्ता पीरियड्स। अगले टॉपिक हमारा होगा culture and type of gold Types of gold coin. तो कल हम मिलेंगे इस लेक्चर के साथ। और अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो मेरे वीडियोस को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो मेरे फेसबुक पेजेस को भी लाइक कर सकते हैं, Shreyas Badiye और Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन। मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, या फिर मुझे कुछ डाउट पूछना चाहते हैं तो Shreyas Badiye the peace lover पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम का आईडी है shreyasbadiye@gmail.com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह हम मिलते रहेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें और आपका दिन बहुत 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 ज़्यादा शुभ हो।